Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटी dahi puri. तो इसके लिए मैंने जो रेडीमेड वाले गोलगप्पे आते हैं उसका यूज़ किया है, उनकी पूरियों का यूज़ किया है। उसको तलना पड़ता है घर में लाके और बस वो रेडी हो जाते हैं और वो काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं और टेस्ट में भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी जो पानी पूरियाँ है उसको तल लिया है और मैंने उनके बीच में एक छोटा सा छेद कर लिया है। तो ये रेसिपी काफ़ी टेस्टी बनती है और इसको बनाना काफ़ी इजी होता है। आप चाहे तो गोलगप्पे घर में भी बना के इसको बना सकते हैं। इसमें स्टफिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किए उबले हुए आलू। तो उबले हुए आलू में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक और मिर्च का यूज़ किया है। तो उसको मैश करके हमें इन सब के अंदर भरना है। तो बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें आलू को भर लेंगे। आप आलू के साथ साथ इसमें काले चने को उबाल के भी डाल सकते हो, उससे भी काफ़ी टेस्टी होता है। और अगर आपको सिर्फ चने की स्टफिंग करनी है तो आप सिर्फ चना भी इसमें डाल सकते हैं। तो सारे आलूओं को हम इसमें ऐसे करके भर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे आलू इसमें भर लिए हैं। अब हम इसमें और चीज़ें भी ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा थोड़ा प्याज। तो एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने काट लिया था महीन महीन। तो इसको हमने थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, प्याज ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे दही। तो दही को मैंने अच्छी से फेंट लिया है। अच्छी से फेंट के दही अच्छी से स्मूथ हो जाती है। और अगर आपको दही ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सब कुछ ऐड कर रही हूँ ताकि सबका स्वाद बहुत अच्छा आए। अगर हम दही बहुत ज़्यादा ऐड कर लेंगे तो सिर्फ दही का स्वाद आएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें दही भी ऐड कर लेना, आधी आधी चम्मच के करीब। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ अमचूर की चटनी। तो ये चटनी मैंने घर में बनाई है अमचूर पाउडर से। इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल में पहले डाल ली है, अगर आपको देखनी है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ये चटनी काफ़ी टेस्टी बनती है, तो इसको भी मैंने थोड़ा थोड़ा डाल लिया है और इसका टेस्ट आता है खट्टा मीठा। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर लूँगी हरी चटनी। तो हरी चटनी मैंने बनाई है हरे धनिया के पत्तों से, पुदीना और दो हरी मिर्च इसमें ऐड की थी मैंने। और खट्टेपन के लिए मैंने इसमें ऐड किया amchur powder. आप चाहे तो इसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो इसकी रेसिपी का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ये बहुत तीखी है, तब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड कर रही हूँ।
इसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे सेव, जो नमकीन आती है ना, हल्दीराम की आलू भुजिया आती है तो मैं वो इसमें ऐड कर रही हूँ, इसका टेस्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहे तो अपने कोई भी मनपसंद की भुजिया इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये भी मैं एक लिमिटेड क्वांटिटी में ऐड कर रही हूँ, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काला नमक तो हल्का सा ऊपर ऊपर से हम इसको छिड़क लेंगे काले नमक को। अंदर से आलू में मैंने इसमें नमक डाल रखा है, तभी मैं इसको थोड़ा सा कम ऐड करूँगी। तो काले नमक से इसका एक अलग सा फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी होता है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे लाल मिर्च का पाउडर। अब हम इसमें चारों ओर से दही को स्प्रेड कर लेंगे, वही फेटी हुई दही मैंने यहाँ पे यूज़ की है। तो इसको भी हम लिमिटेड क्वांटिटी में डालेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ थोड़ी सी नमकीन, जो सेव थी हमारी भुजिया, वो इसमें ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरे जीरे का पाउडर। और फाइनल में हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और ऊपर से थोड़ा सा इसमें चटनी और डाल दूँगी मैं, जो खट्टी मीठी वाली अमचूर की चटनी है, ये काफ़ी टेस्टी बनता है। और थोड़ा सा प्याज हम इसमें छिड़क लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो dahi puri है बनकर रेडी है। एक प्लेट dahi puri बनकर रेडी है। इसी तरह आप सारी प्लेट्स को रेडी कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं इस चटपटी रेसिपी को। अगर रेसिपी पसंद आए तो like करना और शेयर करना और चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching. मैं फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ।
Bye bye.